ओमो नमाहिस्वय दोस्तों कुम्भरासिवल जात्कों का इस चैनल पे स्वागत इस वीडियो में हम आपको पताने जा रहे हैं कुम्भरासिवल जात्कों के लिए साल 2013 में जोन का महिना किस प्रकार जाने बला है यानि जोन का महिना क्या कुछ खास कुम्भरासिवल जात्कों के जीवन में लेकर आया हुआ है इस वीडियो में हम आपको जानकारी देने बले हैं इस पूरे महिने की सम्यावधी में ग्रहों की दसा और चाल की आधार पर किस प्रकार की संभावनाओं का निर्माड कुम्भरासिवल जात्कों के जीवन में होने बला है किन-किन छेत्रों में आपको बड़े उपलब्धी या बड़े खुसकवरी देखने के लिए मिल सकती है और कहां पर कुम्भरासिवल जात्कों को साथधानी बना कर चलने के आप सकता रहने बली है इस वीडियो में हम आपको जानकारी देने बले है तो कुम्भरासिवल जात्कों के लिए ही ये रासिफल बनाये गया है और आपकी चंदर रासिवल जात्कों के जीवन से जुड़े हुए हर छेत्रों के बारे में सटीक जानकारी हम आपको देने बले है जैसे कुम राशी का केरियर और व्यापारिक जीवन काइसा रहेगा आर्तिक जीवन काइसा रहेगा पारिवारिग जीवन, प्रेम संबंध, स्वास्त, एजुकेसन लाइफ और कुम राशी वले जात्कों के लिए कुछ विशेस और धार में उपए जिसको यदि आप करते हैं तो आपको बेहतरिन स्थतियां देखने के लिए मिलेगी और कम प्रयासों में भी आपको बड़ी सफलता देखने के लिए मिले सकती है तो इस रासी फलकॉं प्रारम्ब करें उससे पहले हम आपको जनकरी दे रहे हैं कि कुम रासी के उपर जोनके महिने में ग्रही स्थतियां कि इस प्रकार की आपके रासी के उपर रहने वली है देखे आपके संपोण रासी को नियंतरित रखने वले ग्रह बनते हैं सनिदेव जो आपके प्रतम भाव यानि लगन भाव पर मोल त्रिकोनस्त होकर गोचर करने वले हैं और पंच महापुरुस योगों में से एक योकसा स्योग का निर्माड भी कर रहे हैं राहु और गुरु पूरे महिने वर आपके पराक्कम भाव पर गोचर करने वले हैं केतु देव आपके रासी के भागी भाव पर गोचर करने वले हैं सनी देव आपके रासी के लगन पर प्रभावी हैं सूर्य बुद आपके रासी में महिने के सुरुआति 15 दिनों में श्यतुर्थ भाव पर गोचर कर रहे हैं उसके पश्चात ये दोनों ग्रह आपके रासी के पंचम भाव पर जाने वले हैं। इसमेने मंगल नीचस्त होकर आपके रासी के छटवे भाव यानि रोग भाव पर गोचर करने वले हैं। और सुक्रदेव आपके रासी के पंचम भाव पर प्रभावी होकर गोचर करने वले हैं। इस प्रकार की ग्रही स्थतियां आपके रासी के उपर निर्मित रहने वली है। इसमें मेजर ग्रहों का रासी परिवर्तन नहीं हो रहा है। और माइनर ग्रहों का परिवर्तन काफी ज़्यादा हो रहा है अब आई हम आपको बताते हैं कि आपके लिए किस प्रकार के संभावना इस सम्यावधी में यानि जून के महिने में आपको देखने के लिए मिल सकती है सबसे पले आपको जानकारी दे रहे हैं केरियर और व्यावसाइथ जीवन के मामले में ये महिने आपके लिए कैसा है दीए जहां तक बात करें कर्म छेतर का रासी के दसंभाव से कर्म व्यावसाव प्रसिद्धी और मान सम्मान के बारे में विचार करते हैं आपके जो रासी का दसमभाव है जो उनके महिने काफ़ी ज़्यादा प्रभावी है, काफ़ी ज़्यादा बली है और दसमभाव पर सनीदेब के द्रिष्टियां पड़ रही है बुधादे तियोग का भी निर्माड है तो कर्मचेत्र के मामले में कुमभासी वले जात्कों के लिए विचारों में एकागरता और कर्मचेत्र में सफलता की संभावना दिखाई दे रही है इस पूरे महिने आपके मांसमान में व्रद्धी होगी मनोबल और आपका उत्सा काफु ज़्यादा बढ़ा हुआ रहने वला है यदि आप कोई व्यापार का संजालन करते हैं व्यापारिक जीवन में जुड़े हुए हैं तो समय आपके लिए और भी ज़्यादा बहतर रहने वला है कुम्भरासी के ऐसे जाता जो सरकारी, राजनेतिक और सामाजिक छेत्रों में जुड़कर काम कर रहे हैं उनके लिए समय काफी बहतर रहने वला है दसंभाव पर सनीजाने द्रिष्टियां पड़ रही है तो कर्म छेत्र के मामले में संभल कर चलना चाहिए किसी भी कारे विवसाम यदि आप यूड़कर काम कर रहे हैं उसमें आपको वरिष्ट अधिकारियों के साथ संभन्द को बहतर बना कर चलना है और यदि आपकी अधिनस्त यानि डाउन लाइन में कारे कर रहे हैं यानि किसी प्रकार के कारिका यदि आप संचालन करते हैं और आपके अंडर में लोग काम करते हैं तो आपको संभल कर चलना चाहिए। धन को लेकर अगर जानकारी दिया जाए। के लिए समय सामान ये रहने वला है। सुक्रदे पूरे महिने आपके पंचमभाव पर प्रभावी होकर लाप भाव से दृष्टी संबंद बना रहे हैं। तो किसी प्रकार के कर्ज जैसे स्थतियों से यदि आपको गुजरना पड़ रहा है। और निप्टाने का प्रयास यदि आप करते हैं कर्ज जैसे स्थतियों से यदि आप निकलना चाते हैं। इसमें आपको ज़्यादा स्रिष्टिता देखने के लिए मिलने वली है। परिवार के उपर, परिवार से जुड़े हुई भातिक सुखों के उपर धन के व्याय की प्रबल संभावना आपके लिए बन रही है। इसमें अगर आपके लिए पारिवारिक जीवन के मामले में आपको जानकारी दिया जाए। देखें आपके दुती और चतुत भाव की स्थतियां काफी ज़्यादा बली और बहतरीन बनी हुई रहने वली है। सनी आपके लगन पर गोचर कर रहे हैं। तो कहीं ने कहीं पारिवारिक संबंदों के मामले में माहोल आपके लिए सामाने रहेगा। घर, परिवार और कुटुमबी जनों का कम सहियों का आपको देखने के लिए जरूर मिलेगा। क्योंकि सनी देव लगन भाव पर गोचर कर रहे हैं, तो क्ताल मिल की कमी आपके मन में गलत फेमिया के रूप में बनेगी। इसलिए परिवारिक जिवन में समन्वे वैठा कर आपको इस महिने ज़्यादा चलने के आप सकता रहने वली है। कुम्ब रासी वेले जातकों के जिवन में किसी नवीन और मांगलिक कारियों के आयोजन के रूप रेखा, पांच तारीक के पश्चात यानि पांच जून के पश्चात बनती हुई दिखाई दे रही है। यदि आपके लिए सिख्चा के दृष्टि कोन से जानकरी दिया जाए। पंचम भाव के स्वामी सूरे के साथ 24 तारीक तक प्रभावी होकर चितुर्थ भाव पर गोचर कर रहे हैं। विद्यार्थियों के मन में राचनात्मक्ता उत्सा के वड़ने की संभावना दिखाई दे रही है। इसके वज़े से ज्यादा बेहतर प्रभाव आप सिख्चा के छेत्र में अर्जित करने में सफल रह सकते हैं। प्रेम और वैवाहिक जीवन के मामले में यदि आपको जानकरी दिया जाए। दोस्तोर असी के पंचम भाव उपर सुप ग्रहों का प्रभाव ज़्यादा बना हुआ है। इसलिए प्रेम संभन्दों के मामले में समय आपके लिए बहुत ये बहतर रहने बला है। यदि आप प्रेम को वैवाहिक जीवन में बदलने के लिए उत्सुख हैं। तो समय आपके लिए काफी ज़्यादा अनुकूल और काफी बहतर कहा जा सकता है। वहें वैवाहिक जीवन के मामले में यदि आपको जानकारी दिया जाए। देखे, सब्तम भाव के स्वमी सोरेदेव आपके चतुर्त भाव पर गोचर कर रहे हैं। ये इस्थति आपके लिए ज़्यादा बहतर नहीं है। और सब्तम भाव पर गुरु राहु के दृष्टियां पड़ रही है। तो देखे, 15 जून तक की समयावधी में, यदि आप भावाहिक जीवन में हैं, दामपत्य संबंधों में हैं, तो यहाँ पर आपको दिग्यतों का सामना करना पड़ सकता है। पार्टनर की सेहत को लेकर आपको उतार चड़ाओ मिल सकता है। उसके पश्चात आपके लिए इस्थितियां काफी ज़्यादा अनकूल और बहतर बनती हुई, दिखाई दे रही है। वहीं अगर आपके लिए स्वास्त के दृष्टिकोंड से जानकरी दिगा जाए। दिखे रासी के छटवे आटवे और बारवे भाव से सेहत समंदित चीजों के बारे में विचार करते हैं। इसलिए कुम भरासी वेले जातकों को यात्राओं के समय सावधान रहना है, सेहत को वेतर रखने के लिए दिनचरिया को बिवस्थित बना कर चलना होगा। खान पान की आदत पर आपको ध्यान जादा रखने के आपसकता रहेगी। अन्यथा पाचन तंतर से सम्मदे समस्य आपको परिशान कर सकती है। मंगल देव आपके छटवे भाव पर गोचर कर रहे हैं, वाहन चलाते समय आपको ज़्यादा सावधानी रखने के आपसकता भी रहने वली है। तेज रब्तार में वाहन चलाने से बचें, यदि आप टू विलर वहिकल चलाते हैं तो हेलमेट का प्रियोग जरूर करें, फोर विलर वहिकल चलाते हैं तो सीट विल्ड का प्रियोग जरूर करें। उसके साथ साथ कुम्भरासी के जातकों को सेहत को बहतर और स्रिष्ट बनाए रखने के लिए सराप, मांसाहर, धूमरपान, जैसे विशियों से भी आपको बचना चाहिए, इन सभी चीजों से भी आपको दूरी बनाकर चलना होगा. अब अगर आपके लिए धार्मिक उपाई के जानकेरी दिया जाए, दोस्तों धार्मिक दृष्टिकोंड से सनी जन्य उपाई करना जादा बहतर है, इस मैने आपको सनी जन्य मंदिर में जाकर सनी देप को सरसो के तेल का अरपन करना जादा बहतर है, सनी के मंत्रों का जब कर प्रवंद करना बहतर है उम प्राम प्रीम प्रॉम सम सनिश्चराय नमय उसके साथ सथ कुम्भरासी के जातकों को सुन्दर कांड और हनुमान चालीचा का नियमित पाठ करना अनकूल और बहतर रहेगा। इससे आप अपने जीवन में काफी अनकूलता अरजित कर सकते हैं। यदि आप अने वले समय में जोतिश, धर्म और दैने के रासी फल से संबंदित अन्य वीडियोज को यदि आप देखना चाहते हैं इस चैनल से आप जरूर जुड़ें। ओम नमा शिभाएद।